भाषण करते हुए मैंने देखा सामने जो है कोई बैठा है तो मैं पहचान गया उनको। मैंने कहा भी ये तो मेरे पिताजी हैं लगता है।
हम्म।
वो सभा के बीच में बैठे हुए थे।
हम्म।
तो फिर मैंने सभा समाप्त होने के बाद अपने साथ के कुछ लोगों से कहा, मैंने कहा देखो यार वो आए हैं तो उनको बुलाओ, थोड़ा मुलाकात करते हैं।
सीएम योगी के यौगिक जीवन और राजनीतिक जीवन से तो हर कोई वाकिफ है। कभी-कभी उनके निजी जीवन के बारे में भी पढ़ने और सुनने को मिलता है कि उनकी माँ, पिता, बहन सभी कैसे हैं, किन हालातों में हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक मुख्यमंत्री बनने के बाद माता-पिता और बहन के साथ योगी आदित्यनाथ का संबंध कैसा रहा? पिता को भीड़ में देखने के बाद हुई मुलाकात का जिक्र करते हुए योगी आदित्यनाथ क्या कहते हैं, सुनिए।
जब वो आपसे मिलने आते थे, आप उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, तो वो एक आम नागरिक की तरह आते थे, सीएम के पिता के रूप में नहीं आते थे।
नहीं, यहाँ वो कभी नहीं आए। वो मुझसे मिलने के लिए मेरी एक बार उनसे मुलाकात हुई थी नजीमाबाद में, और नजीमाबाद में मैं एक चीनी मिल के उद्घाटन में गया था। तो भाषण करते हुए मैंने देखा सामने जो है कोई बैठा है तो मैं पहचान गया उनको। मैंने कहा भी ये तो मेरे पिताजी हैं लगता है।
हम्म।
वो सभा के बीच में बैठे हुए थे।
हम्म।
तो फिर मैंने सभा समाप्त होने के बाद अपने साथ के कुछ लोगों से कहा, मैंने कहा देखो यार वो आए हैं तो उनको बुलाओ, थोड़ा मुलाकात करते हैं। तो तब मेरी मुलाकात हुई थी।
हम्म।
हाल ही में मां के साथ हुई मुलाकात और संवाद को लेकर सीएम योगी ने बात की।
जब आप घर छोड़ के निकले थे, अभी हाल ही में हमने देखा एक फ़ोटो आपने ट्वीट किया था और वो वायरल भी हो गया था जब आप अपने माता से मिलने गए थे, तो उस वक्त आपको कैसा लगा जब आप गए थे?
देखिए, मैं कई वर्षों के बाद गया था।
जी।
मेरे पिताजी का जो है देहांत 2020 में हो गया था।
हम्म।
मैं उससे पहले उनसे या उस अपने परिवार के लोगों से कई वर्षों से नहीं मिल पाया था। संजोग से कोरोना कालखंड प्रारंभ हो चुका था, लॉकडाउन प्रारंभ हो चुका था, तो उनके अंतिम संस्कार कार्यक्रम में मैं भाग नहीं ले पाया था।
आपके पिताजी के? हाँ।
हाँ, तो मुझे जब गत वर्ष अवसर मिला था तो मैं अपनी माँ से मिलने के लिए ज़रूर गया था। तो स्वाभाविक रूप से एक माँ और पुत्र के बीच में जो संवाद होने चाहिए वही संवाद वहाँ पे हुआ।
वहीं सांसारिक जीवन छोड़कर एक योगी का जीवन जीने के दौरान उनकी बहन की क्या हालत हुई थी, सीएम योगी ने इसको लेकर भी बहुत कुछ कहा। साथ ही उन टिप्पणियों पर भी बात की जो उनकी बहन को लोगों से सुनने को मिली।
आपकी छोटी बहन जो है, अ, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि 30 साल उन्होंने आपको राखी नहीं बांधी। 2022 में एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अ, कई वर्ष पहले जब उन्हें पता लगा कि आप घर छोड़ के आप योगी बनने के लिए निकले हैं, तो उन्होंने कहा कि वो भिक्षा मांगने वाले संतों में आपको ढूंढ रही थी अ, और मिले नहीं आप उन्हें। बहुत मुश्किल हुआ होगा ना उन्हें।
देखिए, ये सबके जीवन में आता है, लेकिन मुझे लगता है कि इन चीज़ों को हमें जो है केवल अपने स्वयं के स्मरण के लिए रखना चाहिए और स्वाभाविक रूप से सबके जीवन में आता है। अ, कई वर्षों के बाद जो है इस चीज़ें चलती रहती हैं, मुझे लगता है यही जीवन है।
अ, मैं एक इंटरव्यू का एक्सर्प्ट पढ़ना चाहती हूँ सर, क्योंकि ये हिंदी अखबार में छपा था और हमारे कई दर्शक हैं जो अ, इंडिया से बाहर रहते हैं, वो शायद उन्होंने पढ़ा नहीं होगा। अ, ये पढ़ के मुझे बहुत कठिन लगा जब मैंने पढ़ा तो कि कैसे महसूस कर रही होंगी वो। उन्होंने, मैं पढ़ के सुनाती हूँ, उसने उन्होंने कहा, अ, योगी के मुख्यमंत्री बनने के बाद अ, कई लोग कहते थे कि आपको शर्म नहीं आती, आप मुख्यमंत्री की बहन हैं और बहन होकर आप चाय की दुकान चलाती हैं, इन हालतों में रहती हैं। मैं उनको एक ही बात कहूँगी, मैं गरीब हूँ, ये मेरा नसीब है। शर्म तब आनी चाहिए जब आप कोई गंदा काम कर रहे हों, किसी के हक का छीन कर खा रहे हों। मैं तो मेहनत करके अपनी गुजर बसर करती हूँ।
हाँ, ठीक बात है।
मैं इसलिए पूछ रही हूँ सर क्योंकि आमतौर पर लोग समझते हैं ना कि चीफ मिनिस्टर हो या फिर सांसद हो, विधायक हो, इनके इर्द गिर्द लोग जो हैं इतने धनी हो जाते हैं और फिर सार्वजनिक जीवन में इसलिए आते हैं कि जो धन कमा चुके हैं उसे प्रोटेक्शन के लिए। और एक ये इंटरव्यू है आपकी बहन का।
देखिए, व्यक्ति को कभी भी धन और वैभव संतुष्टि नहीं दे सकती है और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा योगी वह है जो स्वयं की मेहनत से संतुष्ट है, स्वयं के परिश्रम से संतुष्ट है। दूसरों की मेहनत से कुछ प्राप्त करना और फिर उसको छीन लेना, ये तो डकैती है। उसके अलग-अलग रूप देख सकते हैं आप समाज में और मुझे लगता है सबसे निंदनीय कर्म यही है।
हम्म।
और यही अंतर है एक योगी और एक सांसारिक मनुष्य में।